Welcome to Research Rocks, मैं संग्राम, आप देख रहे हो Research Rocks और इस वीडियो में मैं बताने वाला हूं आपको पोस्ट ऑफिस सेविंग स्कीम के बारे में जो कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने इंट्रोड्यूस किया है। ये सेविंग स्कीम को हम इसे कहाँ ओपन करेंगे, इसके क्या benefits है और इसके एलिजिबल क्राइटेरिया क्या है और आप कितने पैसों, कितने स्मॉल अमाउंट से कितनी लार्ज अमाउंट तक आप इसमें सेविंग कर सकते हो हर महीने। सो चलिए वीडियो शुरू करते हैं और अच्छे से समझने की कोशिश करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले Please Subscribe कीजिए अपने यूट्यूब चैनल Research Rocks को, ताकि आपको रोजाना न्यू न्यू अपडेट्स मिलते रहे। सिंपली आपको ओपन करना है, यदि आपके पास मोबाइल है तो गूगल होम पेज या फिर डेस्कटॉप पर यूज कर रहे हो तो आपको किसी भी ब्राउजर में ओपन करना है गूगल और वहां पर टाइप करना है आपको पोस्ट ऑफिस सेविंग स्कीम। और पोस्ट ऑफिस सेविंग स्कीम जैसे ही आप टाइप करते हो तो इस तरह का वेब पेज एक डिस्प्ले होता है आपकी आंखों के सामने। ये वेब पेज की लिंक मैंने इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी दी है, वहां जाकर देख सकते हो आप। सिंपली इसे क्लिक करना है आपको वीडियो ये लिंक को। उसके बाद इस तरह से एक वेब पेज खुल जाएगा पोस्ट ऑफिस सेविंग स्कीम के बारे में। यहाँ पर आपको डिटेल इंफॉर्मेशन मिलेगी, जैसे कि नंबर ऑफ पॉइंट्स में उन्होंने दिया है national post office saving account, national saving recruitment deposit account, national saving time deposit account और ऐसी सेवरल इंफॉर्मेशन यहाँ दी है। तो हमें फर्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है, पोस्ट ऑफिस सेविंग अकाउंट। जैसे ही पोस्ट ऑफिस सेविंग अकाउंट पे मैं क्लिक करता हूँ तो ये एनुअल इंटरेस्ट आपको देते हैं फोर पॉइंट जीरो परसेंट, मतलब चार परसेंट इंटरेस्ट रेट से आपको ये आपके पैसे वापस करते हैं। इसका अकाउंट ओपनिंग के लिए मिनिमम फाइव हंड्रेड रुपीज चाहिए आपको अकाउंट ओपनिंग के लिए। जैसे कि इसके साइलेंस फीचर्स क्या क्या है, कौन कौन इसे एलिजिबल होता है, जैसे कि आप अडल्ट होने चाहिए, मतलब अठारह साल से ऊपर आपकी उम्र होनी चाहिए। यदि आप जॉइंट अकाउंट खोलना चाहते हो पिता और बेटे के नाम पे या माँ और बेटे के नाम पे, तो जॉइंट ए और जॉइंट बी ऐसे दो एंटिटी होगी। गार्डियन के नाम पर भी आप खोल सकते हो, मतलब senior citizen के नाम पे। इसके दस साल से ऊपर वाले लोग ही इसमें अकाउंट ओपन कर सकते हैं एलिजिबल क्राइटेरिया में। यहाँ बेसिक उसकी इंफॉर्मेशन दी है। उसके बाद अकाउंट ओपन होने के बाद इसकी के वाई सी से रिलेटेड डॉक्यूमेंट आपको पोस्ट आपके नजदीकी पोस्ट ऑफिस में जाकर दिखाने होंगे। जैसे डिपॉजिट एंड विड्रॉल के लिए all documents withdrawal shall be whole rupees only, आपको पैसे पैसों में मिलेंगे, रुपीज में ओनली। कम से कम आप पांच सौ रुपए भर सकते हो और मिनिमम विड्रॉल अमाउंट आप पचास रुपए तक कम से कम पैसे निकाल सकते हो। और maximum deposit no maximum limit, no maximum limit है, आप कितने भी पैसे इसमें डिपॉजिट कर सकते हो। लेकिन विड्रॉल यदि आपको करने हैं तो कम से कम पचास रुपए तक आप इसमें से विड्रॉल कर सकते हो। ये एक अच्छा बेनिफिट है इसका। फिर उसके बाद यहाँ पर इंटरेस्ट के बारे में बताया है उन्होंने कि कैलकुलेट करेंगे आपका बेसिक मिनिमम बैलेंस, हर दस महीने के बाद वो आपको इंटरेस्ट के हिसाब से पैसे देंगे। फिर वो इंटरेस्ट मनी आप किस eighty eight T T A income tax के थ्रू टैक्स फ्री वो पैसे आपको मिलेंगे। फिर अकाउंट ओपन होने के बाद आपको एडिशनल फैसिलिटी क्या मिलेगी, जैसे चेकबुक मिलेगा, ए टी एम कार्ड मिलेगा, ई बैंकिंग, मोबाइल बैंकिंग भी आप कर सकते हो, आधार सेंडिंग कर सकते हो आप, अटल पेंशन योजना को भी आप एलिजिबल हो जाते हो, प्रधानमंत्री प्रधानमंत्री जीवन जीवन ज्योति बीमा योजना को भी आप एलिजिबल हो जाते हो। तो पोस्ट ऑफिस फॉर्म अवेलेबल है यहाँ। और अकाउंट ओपन करने के लिए आप आपके नजदीक के पोस्ट ऑफिस में जाकर ही अकाउंट ओपन करना पड़ेगा, ऑनलाइन इसकी प्रोसेस नहीं है अभी तक। और यहाँ पोस्ट ऑफिस के द्वारा बहुत सारी स्कीम्स भी अवेलेबल है जो कि यहाँ पर आप देख सकते हो। ये ये टैब में आप वन बाय वन अच्छे से उसे एक्सप्लोर कर सकते हो। तो ये थे कुछ पोस्ट ऑफिस सेविंग स्कीम से रिलेटेड कुछ टिप्स और ट्रिक। आप अकाउंट ओपन करने के लिए आपको पोस्ट ऑफिस में जाना पड़ेगा। यदि आपका कोई सुझाव या क्वेश्चन हो पोस्ट ऑफिस स्कीम से रिलेटेड तो Please मुझे कमेंट करके बताइए। मैं ऐसे ही रोजाना वीडियोस लेकर आऊंगा आपके लिए। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम। वीडियो बंद करने से पहले Please Subscribe कीजिए अपने यूट्यूब चैनल Research Rocks को और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूले। मैं ऐसे ही रोजाना वीडियो लेकर आऊंगा आपके लिए। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।